सबजी विक्रेता जब बोलने लगी अंग्रेजी तो अधिकारियों के होश उड़ गए फराटेदार अंग्रेजी सुनकर कलेक्टर भी हैरान रह गए इन दोर में नगर निगम अधिकारी जब सब्जी के ठेले हटबाने पहुँचे तो सब्जी बेचने वाली प्येश्टी स्कोलर रहिसान सारी ने फराटेदार अंग्रेजी में जब अधिकारियों के सामने अपना दर्द बया किया तो वो हैरान रह गए रहिसान सारी ने कहा कि सब्जी के ठेले हटाएंगे तो अपने बच्चों को कैसे बचाएंगे रहिसान सारी ने अधिकारियों को अंग्रेजी में समझाया कि अपने बच्चों का पेट पालना सब की मजबूरी है और उसके बाद हिंदी में सरकार को भी संदेश दे दिया कि लोक नाउन में सब्जी का ठेला नहीं लगाएंगे तो किस नेता के पास जाएंगे किसके काले पड़े किसके काले पड़े यह मंडी आज से नहीं है हमारे छे से साथ पिड़ी चाच चुकी है यह वियर वियर स्वाम फॉम्डी है लेकिन कोरोना काल में नौकरी ढुनना इसलिए मुश्किल है क्योंकि उनका नाम रईसा अंसारी है मणा दुकी है कि अ कर छ और विह घडित पर प्रैजिन, प्रलम, प्रावुणा ट्र मुस्लम करता है को इस बूड़ इस दो प्रावुणारा को मार्या प्रणाम टमर्डरा के बावुछा प्राविग्ट से बिद्धार के रुड़ियों के लुड़ियर आखे Ms.ager, प्रणागर्यन लुड़ियर है इंदोर के कलेक्टर ने रहिसांसारी के दर्द को समझा उनकी बास सुनी लेकिन पीएच्डी स्कोलर रहिसांसारी के सवालों का जवाब वो नहीं दे पाए क्योंकि रहिसांसारी की कहानी देश के सिस्टम के बड़े सच को उजागर करती है जो उस कहावत को सही साबित करता है कि राम चंदर कह गए सियासे ऐसा कल जुगाएगा हश चुगेगा दाना कव्वा मोती खाएगा आप पिएस्टी स्कोलर रहिसांसारी के सबजी का ठेला लगाने की मजबूरी पर क्या सोचते हैं का मैं को बोट सुमें पिराइगा है जरुट